Hello everyone, welcome to this new learning video. तो आपने थंबनेल में देखा ही होगा, तो आपको इस तरह का डिज़ाइन बनाना है तो इसमें लोहा किस तरह से लगेगा और इसमें स्टील किस तरह से बांधा जाता है, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले। इस तरह का डिज़ाइन आप फर्स्ट फ्लोर पे बना सकते हो, तो ये front elevation से आपको बहुत अच्छा दिखेगा। इस तरह का डिज़ाइन ज़्यादातर झूला बांधने के लिए यूज़ किया जाता है। तो इसमें स्टील किस तरह से लगता है यहाँ पे हम देखेंगे। तो यहाँ पे बीम प्रोवाइड किया गया है, एक कॉलम से दूसरे कॉलम तक ये कनेक्ट किया गया है। तो इसमें 12 एम mm का सरिया टॉप में यूज़ किया गया है और 16 का बॉटम में यूज़ किया गया है। इस तरह से यहाँ पे बीम प्रोवाइड किया गया है और यहाँ पे हिडन बीम भी नीचे प्रोवाइड किया गया है और वहाँ तक ये कनेक्ट किया गया है। उस तरफ एक कॉलम है, यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। तो ये हिडन बीम के बारे में बात करेंगे तो ये छः बाय तीन इंच का ये हिडन बीम आता है और डेप्थ में ये तीन इंच है। तो ये कंक्रीट ढकने के बाद ये नहीं दिखेगा। मैंने हिडन बीम के ऊपर भी वीडियो बनाया है। तो यहाँ पे डबल जाली यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। तो इसकी स्पेसिंग के बारे में देखेंगे तो टॉप में आपको ये एक फीट तक आपको ये स्पेसिंग दिखेगा और टॉप बॉटम किया गया है, मतलब ये छः छः इंची पर ये यहाँ पे सरिया यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। इसमें आठ एम एम का सरिया है और दस एम एम का सरिया यूज़ किया गया है और शॉर्टर एक्सिस पे यहाँ पे दस एम एम का सरिया प्रोवाइड किया गया है और लॉन्गर एक्सिस पे यहाँ पे आठ एम एम का सरिया यूज़ किया गया है। इस तरह से यहाँ पे डबल जाली यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। तो इसमें कहाँ कहाँ पे झूले के पॉइंट्स प्रोवाइड किए गए आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक पॉइंट है और इस तरफ एक पॉइंट है। तो इस तरह से यहाँ पे झूले के लिए यहाँ पे हुक्स यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है और नीचे चेयर बार्स भी यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, क्योंकि ये डबल जाली है तो यहाँ पे बार्स नीचे ना दबे जब कंक्रीटिंग का वर्क होगा, तो इसलिए यहाँ पे चेयर बार भी यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। और यहाँ पे नीचे से पैरापेट का वॉल आया है, वहाँ पे एक बीम यहाँ पे इसके ऊपर बीम प्रोवाइड किया गया है। तो यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे स्टील्स यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है इस डिज़ाइन के लिए। तो ये झूले के लिए जो डिज़ाइन बनाया है, यहाँ पे स्पैन बड़ा होने के कारण यहाँ पे बीम प्रोवाइड किया गया है। तो आपको इसी तरह के लर्निंग वीडियो पसंद आ रहे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए।